नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैंने बनाया है सूजी और बेसन का ढोकला। ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है दोस्तों और खाने में बहुत मज़ेदार लगता है। ये बहुत ही फ्लफ़ी होता है दोस्तों। अब इससे पहली बार भी बनाएँगे ना दोस्तों तो ये बहुत ही आसान तरीके से पहली बार में परफेक्ट बनेगा। चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं, इसे मैंने कैसे बनाया है। रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोगों से निवेदन है कि मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे फेसबुक पेज पे फॉलो करना मत भूलिएगा। यहाँ पे सूजी और बेसन का ढोकला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है दोस्तों। इसमें मैं डालूँगी एक कप भर के बारीक वाली सूजी, साथ ही में एक कप बेसन। यहाँ पे मैंने चने की बेसन ली हुई है। अब इसमें मैं डालूँगी दो चम्मच चीनी, साथ ही में हाफ चम्मच नमक और थोड़ी सी हींग डालूँगी। इसमें मैं इसके बाद इसमें मैं डालूँगी एक कप दही। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक लम्प्स फ्री बैटर बना लूँगी। इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए दोस्तों। इसका बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। आपको एक बार में बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है दोस्तों। और इसे हम एक ही डायरेक्शन में फेंटेंगे। इसे फेंटना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। इसे मैं ढक के 20 मिनट के लिए छोड़ दूँगी ताकि हमारी सूजी अच्छे से फूल जाए। ढोकले को स्टीम करने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई को चढ़ा दिया है दोस्तों। इसमें मैं दो गिलास पानी डाली हूँ, साथ ही मैं नीचे एक स्टैंड लगा दी हूँ। पानी को गर्म होने देंगे। यहाँ पे 20 मिनट हो चुके हैं दोस्तों। बैटर हमारा काफ़ी गाढ़ा लग रहा है, इसमें मैं थोड़ा सा पानी और डालूँगी। देखिए दोस्तों, यहाँ पे बैटर हमारा ऐसा होना चाहिए। अब इसमें मैं डालूँगी दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे मैं डालूँगी एक चम्मच भर के अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अब ढोकले को स्टीम करने के लिए मैं यहाँ पे मैंने एक प्लेट लिया है दोस्तों। ट्रे में मैं डालूँगी रिफाइंड ऑयल और इसे अच्छे से ग्रेस कर लूँगी। इसे मैं साइड में रख दूँगी। यहाँ पे ढोकले के बैटर को फर्मेंट करने के लिए मैं इसमें डालूँगी एक सैसे इनो फ्रूट सॉल्ट का। आप चाहें तो यहाँ पे बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। और इसे एक्टिवेट करने के लिए इसमें मैं थोड़ा सा डालूँगी पानी और इसे फटाफट मिला लेना है। यहाँ पे हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे दोस्तों। अब यहाँ पे हम फटाफट अपना हाथ चलाएंगे। इसे फटाफट मिक्स करने के बाद इसे मैं ट्रे में पोर कर दूँगी। और इसे हल्का सा टैप कर देंगे ताकि जो भी एयर बबल्स हो निकल जाए। यहाँ पे ढोकला हमारे स्टीम होने के लिए बिल्कुल तैयार है दोस्तों। पानी भी यहाँ पे गर्म हो चुका है। गैस की फ्लेम को मीडियम पे कर देंगे और इसे हम 20 मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। आपको बीच में खोल के बिल्कुल भी चेक नहीं करना है। यहाँ पे 20 मिनट हो चुके हैं दोस्तों। चलिए अपने ढोकले को हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ढोकला हमारा एकदम स्टीम हो चुका है। इसमें मैं एक टूथपिक डालकर चेक करूँगी। टूथपिक हमारा एकदम क्लीन आया दोस्तों। अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर दूँगी और ढोकले के ट्रे को मैं बाहर निकाल लूँगी और इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। इसके बाद इसे मैं कट पीसेस में कट करूँगी। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ढोकला हमारा थोड़ा ठंडा हो चुका है। इसे बहुत ज़्यादा हमें ठंडा नहीं करना है। अब इसे मैं कट कर लूँगी। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर ढोकला हमारा कितना सॉफ्ट बना है। देखिए कितना सॉफ्ट और कितना स्पॉन्जी हमारा ढोकला बना है। ये देखिए दोस्तों, ढोकले की जाली देखिए दोस्तों, कितना सॉफ्ट और कितना स्पॉन्जी हमारा ढोकला बना है। अब चलिए इसके लिए फटाफट हम तड़का तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने गैस पे तड़का पैन चढ़ा दिया है दोस्तों। इसमें मैं रिफाइंड ऑयल डालूँगी, साथ ही मैं राई के दाने डालूँगी। यहाँ पे मैं एक चम्मच भर के राई के दाने डालूँगी। तड़का हमारा भून जाए, इसके बाद इसमें मैं डालूँगी हींग।
अब इसमें मैं डालूँगी हरी मिर्च, तीन से चार मैंने हरी मिर्च, मिर्चों को लिया है, साथ ही में कड़ी पत्तों को लिया है। अब हम मिर्च और कड़ी पत्तों को भी थोड़ा भून लेंगे। अब मैं इसमें डालूँगी एक कप जितना पानी। इसके बाद इसमें मैं डालूँगी दो चम्मच जितना चीनी, साथ ही मैं हाफ चम्मच नमक डालूँगी और तड़के में एक एक अच्छा उबाल आने देंगे। यहाँ पे तड़के में उबाल आ चुका है दोस्तों। अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर दूँगी। आप चाहें तो इसमें मैं, इसमें लेमन जूस भी डाल सकते हैं। अब मैं गरम गरम तड़का ढोकले के ऊपर डालूँ, ढोकले के ऊपर डालना है। इसे पानी पिलाना बोलते हैं दोस्तों। तो ढोकले को हम अच्छे से पानी पिलाएंगे। ये रेसिपी आपको कैसी लगी दोस्तों, प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा, एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ मैं आपसे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।